गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MNG studio पर। मैं आपके समक्ष उपस्थित हूँ एक और दो दिसंबर 2023 के current affairs के सवाल लेकर। आपके exam के लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ये वीडियो हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मीडियम में होने वाली है, तो वीडियो पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये रहा पहला क्वेश्चन आपके सामने। When is the World AIDS Day celebrated every years? प्रतिवर्ष विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the relation of the Indian housing project of the government of India which was in the news recently? हाल ही में चर्चा में रही भारत सरकार की भारतीय आवास परियोजना का संबंध किससे है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, श्रीलंका से भारतीय आवास परियोजना का संबंध है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा क्वेश्चन आपके सामने। Recently what is the market capitalisation achieve by Bombay Stock Exchange for the first time? हाल ही में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने पहली बार कितना बाजार पूंजीकरण हासिल किया है? इसका आंसर है option C, four trillion dollar Bombay Stock Exchange ने पहली बार बाजार पूंजीकरण हासिल किया है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Who has the developed new model Q star based on artificial intelligence which was in discussion recently? हाल ही में चर्चा में रहे कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित नया मॉडल क्यू स्टार किसने विकसित किया है? इसका आंसर है ऑप्शन डी, ओपन एआई ने क्यू स्टार मॉडल अभी हाल ही में विकसित किया है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Who has recently approve Casgevy gene therapy for the treatment of sickle cell and thalassemia for the first time in the world? हाल ही में दुनिया में पहली बार सिकल सेल और थैलेसीमिया के इलाज के लिए कैसगेवी जीन थेरेपी को किसने मंजूरी दी है? इसका आंसर है ऑप्शन ए, यूके ने सिकल सेल और थैलेसीमिया कैसगेवी जीन थेरेपी को मंजूरी दी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। In which country has COP twenty eight started? COP twenty eight का आयोजन किस देश में शुरू हुआ है? तो इसका आंसर होगा यूएई में कॉप ट्वेंटी एट का आयोजन शुरू हुआ है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who has the becomes the CEO of OpenAI again? Open AI के फिर से सीईओ कौन बने हैं? इसका आंसर है option D, Sam Altman OpenAI के फिर से सीईओ बने हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। How many the number of Jan Aushadhi centre started the programme by PM increase ten thousand? PM Narendra Modi ने जन औषधि केंद्रों की संख्या दस हजार से बढ़ाकर कितने करने के लिए कार्यक्रम शुरू किया है?
इसका आंसर है ऑप्शन बी, पच्चीस हज़ार जन औषधि केंद्रों की संख्या बढ़ाई है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यूएनएचसीआर नानसेन शरणार्थी पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? Who has been awarded the UNHCR Nansen Refugee Award 2023? Nansen शरणार्थी पुरस्कार 2023 किसे मिला है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, अब्दुल्लाही माहिर को यूएनएचसीआर नानसेन शरणार्थी पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which space agency will send Indian astronaut to the space station in 2024? कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी 2024 में भारतीय एस्ट्रोनॉट को स्पेस स्टेशन पर भेजेगी? इसका आंसर है ऑप्शन ए, नासा अंतरिक्ष एजेंसी 2024 में भारतीय एस्ट्रोनॉट को स्पेस स्टेशन पर भेजेगी। Next question, Nobel Peace Prize winner Henry Kissinger has passed away. He was the former foreign minister of the country. Nobel शांति पुरस्कार विजेता हेनरी किसिंजर का निधन हो गया है। वह किस देश के पूर्व विदेश मंत्री रहे हैं? इसका आंसर है ऑप्शन बी, अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री रहे हैं। अगला question, according to the survey of Economics Intelligence Unit, which is the most expensive city in the world to live in? Economics Intelligence Unit survey के अनुसार रहने के लिहाज से दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? इसका आंसर है option C, A and B दोनों। Singapore and Zurich Economics Intelligence Unit के सर्वे के अनुसार रहने के लिहाज के लिए सबसे महंगे शहर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। In which state has Union Minister Nitin Gadkari launch the luxury ship Classic Imperial? केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने किस राज्य में लग्जरी जहाज क्लासिक इंपीरियल का शुभारंभ किया है? इसका आंसर है ऑप्शन सी, केरल राज्य में नितिन गडकरी जी ने जहाज क्लासिक इंपीरियल का उद्घाटन किया है। दोस्तों, हमारे वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Which has becomes the first South Asian country to register same sex marriage? Same sex marriage register करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन सा बना है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, नेपाल ने सेम सेक्स मैरिज रजिस्टर करने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश बन गया है। दोस्तों, ये थे हमारे दो दिन के current affairs के सवाल। आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, have a nice day.